Good morning class first. How are you? Welcome to GK online classes class. I am Poonam, your GK teacher. आज हम जीके का thirty six chapter outdoor outdoor games की रीडिंग करेंगे। Open your books, page number forty, chapter thirty six outdoor games. आप लोग जानते हैं आउटडोर गेम्स किन्हें कहते हैं? आउटडोर गेम्स वे होते हैं जो घर के बाहर खेले जाते हैं, कमरे से बाहर खेले जाते हैं, उन्हें हम आउटडोर गेम्स कहते हैं। देखिए outdoor games are those games, outdoor games way games होते हैं which we play outside the room, जिन्हें हम रूम के बाहर खेलते हैं। Outdoor games need more physical exercise. Outdoor games में फिजिकल एक्सरसाइज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। Some pictures of games are given below. यहाँ नीचे कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं, आइडेंटिफाई देम, उनको पहचानिए। And write their names in the space given. और जो नीचे स्पेस दिया हुआ है उनमें उनके राइट नेम्स फिल करने हैं। ओके, तो देखिए हम देखते हैं। देखिए फर्स्ट पिक्चर में, फर्स्ट पिक्चर में आपको क्या दिख रहा है? कुछ लोग क्या कर रहे हैं? क्रिकेट खेल रहे हैं। क्या खेल रहे हैं? बैट बॉल से खेल रहे हैं। और वो कौन सा गेम है? Cricket. C R I C K E T, cricket. Next देखिए, यहाँ देखो कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, कुछ स्टूडेंट्स देखो उनके हाथ में बॉल है, चिल्ड्रन के हाथ में, और यहाँ देखो एक बास्केट टकी हुई है और ये इस बॉल को इस बास्केट में डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये कौन सा गेम खेल रहे हैं? Basketball. B A S K E T basket, B A double L ball, basketball. Next देखिए यहाँ आपको एक मैन दिखाई दे रहा है जो देखो एक बॉल को एक, एक गोल्फ स्टिक है उसके द्वारा उसको अंदर डालने की कोशिश कर रहा है। तो ये कौन सा गेम खेल रहे हैं? Golf, G O L F, golf. Next देखिए इसमें कुछ गर्ल्स खेल रही हैं और ये एक स्टिक से बॉल को खेल रही हैं। ये क्या खेल रही हैं? Hockey, H O C K E Y, hockey. और देखिए ये पैर से फुटबॉल को मार रहे हैं, तो ये कौन सा गेम है? Football, F double O T foot, B A double L football. ये देखो ये कौन सा गेम खेल रहे हैं? Kabaddi, K A B A double D I, kabaddi. Next देखिए नीचे Rahul Dravid is associated with cricket या फुटबॉल? क्रिकेट। राहुल द्रविड़ कौन सा गेम खेलते थे? Cricket. Major Dhyanchand is associated with, Major Dhyanchand hockey के प्लेयर हैं। मेजर ध्यानचंद किसके प्लेयर हैं? हॉकी के। स्टूडेंट आपको इनके आउटडोर गेम्स के जो नेम हैं वो अपनी नोटबुक में neat and clean note down करने हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.